तो गाइस मैं ना अभी आपको एक छोटी सी चीज़ बताने जा रहा हूँ जो कि आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकती है, ठीक है। हो सकता है ये ग्राफ आपको कभी किसी ने एक्सप्लेन करा हो या नहीं करा हो, ठीक है। बहुत टाइम पहले मैंने वीडियो बनाई थी इसके ऊपर, बट एक बार फिर से ध्यान से समझ लो इसको। अब अलग अलग बच्चों का यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ क्या क्या सिस्टम रहता है। तो जैसे सबसे पहले एक बच्चा फर्स्ट मंथ में आया, ठीक है, उसकी फाइव बैंड वाली प्रेपरेशन थी, ओके, और उसने एक मंथ कंप्लीट करा, जब दूसरे में एंटर करा तो उसकी छः बैंड वाली बन गई, ऑलराइट। तो एक मंथ उसने चलो सपोज करो और लगा दिया तो उसकी सात बैंड वाली बन गई। तो इस टाइम पे जैसे क्या होता है कि वो बिल्कुल टॉप पे चला जाता है, उसका जो सक्सेस है या फिर उसका जो बैंड स्कोर है पीक पे चल रहा है। फिर आगे आके एक और मंथ उसने लगाया तो वो बोर होने लग जाता और छः बैंड पे वापस आ जाता, ठीक है, ये सिस्टम रहता है। तो कहने का मतलब ये है कि उसको थर्ड मंथ या ढाई मंथ के बाद एग्ज़ाम दे देना चाहिए, ठीक है। ये तो है हमारे एक कैटेगरी के स्टूडेंट्स। इसके अलावा दूसरी कैटेगरी के स्टूडेंट्स आ जाते हैं हमारे पास कि जिनका स्टार्टिंग में इंटरेस्ट रहता है, बढ़िया पढ़ने वाले होते हैं, लेकिन आगे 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 जाते फाइव एक पे स्टेबल रहता है, पाँच साढ़े पाँच पे। तो पहले वाले स्टूडेंट्स और इन वाले स्टूडेंट्स में डिफरेंस क्या है? पहले वाले स्टूडेंट्स दो चीज़ों पे फोकस करते हैं, पहली एक्साइटमेंट, दूसरा हार्ड वर्क, ठीक है। स्टार्टिंग में उनके पास एक्साइटमेंट रहती है और हार्ड वर्क अगर करते जाते हैं तो एक्साइटमेंट और हार्ड वर्क के साथ साथ उनका इम्प्रूवमेंट होती रहती है। अभी ये वो स्टूडेंट्स हैं जिनको स्टार्टिंग में IELTS में लगने की एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा होती है, बट आगे आगे जाते जाते क्या होता है कि with a lack of hard work वो थोड़ा सा फिर वो डाउनफॉल में चला जाता काम। इसको वैसे टास्क वन में बोलते हैं एवर डिक्लाइनिंग ट्रेंड कि भाई डिक्रीज ही होता जा रहा है। तो दो चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं, पहला आपका होता है हार्ड वर्क, दूसरा आपका होता है एक्साइटमेंट, ठीक है ना। अगर हार्ड वर्क आपका साथ साथ है और एक्साइटेड हो आपकी, हाँ मेरा ये स्टेप कम गोल रखा होगा अगर आपने कि मैंने ये चीज़ करनी है आगे जाके, मैंने ऑस्ट्रेलिया कनाडा जाना, ठीक है, तो फिर बेनिफिशियल है। और फिर भी जैसे मैंने आपको पहले बताया कि भाई उसका ध्यान रखना कि आप अपने पीक टाइम में एग्जाम दो, प्राइम में एग्जाम दो। प्राइम पता क्या होता है? आपने भी एक बॉक्सर सुना होगा माइक टाइसन, ठीक है। वो माइक टाइसन जो था ना अपने प्राइम में, प्राइम में मतलब जब वो पूरा ऐसे पीक पे था तब किसी मर्जी से फाइट करवा दो, नॉकआउट वगैरह से जीतता था वो, ठीक है, चैंपियन रह चुका था। और जब उसका प्राइम खत्म हो गया, वो thirty eight, thirty nine, forty, forty one में आ गया, तो पता ही है कि हाँ फीबल हो जाता बंदा, वीक हो जाता है। तो वही चीज़ यहाँ पे आपके साथ है, ठीक है। आपका स्टार्टिंग में ठीक है, नए नए हो, एक्साइटेड हो, हार्ड वर्क करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, ठीक है। और उसके बाद चलो थोड़ा सा डाउनफॉल इसलिए होता है क्योंकि अगर आप बोर होने लग जाते हो, एक्साइटमेंट खत्म हो जाती है, हार्ड वर्क बट रह जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आके आपको अपना एग्जाम दे देना चाहिए थर्ड मंथ में, ढाई मंथ में, ठीक है। सभी के लिए एप्लीकेबल नहीं है, एप्लीकेबल किसी का डेढ़ मंथ में जाके है ना हार्ड वर्क और एक्साइटमेंट के साथ इंप्रूवमेंट हो जाती है, किसी की दो मंथ में, किसी की एक मंथ में। There is a condition, और वो कंडीशन ये है कि ये चारों के चारों मॉड्यूल्स में ये चीज़ होनी चाहिए। देखो अभी मैं राइटिंग करवाता हूँ, राइटिंग में हमारा जैसे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट रहता है, तो स्टूडेंट्स राइटिंग में तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। रीडिंग में हमारे पास चलो वर्कशीट्स वगैरह सारा कुछ है, बट उनको जैसे मैं बोलता हूँ कि भाई घर पे भी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस चीज़ की, सेल्फ स्टडी मस्ट है, चेक करवाने के लिए सबसे आगे होते हैं स्टूडेंट्स। बट जब बात आ जाती है सेल्फ स्टडी की तो कहीं ना कहीं पे वो मतलब हार्ड वर्क वाली चीज़ ख़त्म हो जाती है, एक्साइटमेंट वाली रह जाती है, ठीक है। तो सभी मॉड्यूल्स में आपका एक ही सिस्टम होना चाहिए, आपका हार्ड वर्क और आपका एक्साइटमेंट, ये दोनों चीज़ें अगर चलेंगी तो इम्प्रूवमेंट है। तो जब आपको लगे आपका स्कोर साढ़े छः पे स्टेबल हो गया, साढ़े छः सात पे, तब एग्ज़ाम दो जाके, क्योंकि अगर आपके साढ़े छः आ रहे हैं तब वहाँ जाके छः आएंगे, अगर छः आ रहे हैं तो साढ़े पाँच आएंगे। क्योंकि कई बार <laughs> माइंड में होते हैं ना ये चीज़ कि यार क्या पता वहाँ पे रीडिंग आसान आती है, यहाँ पे हमको क्लास में टफ देते हैं। अरे भाई क्लास में तो वही मटेरियल चलता है ना सबके, पुराना वाला, ठीक है ना, वहाँ पे टफ ही आएगी, आप ये मान के चलो, उस हिसाब से प्रेपरेशन करो। और कल की वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे स्केड्यूल आपने प्लान करना है, तो एक बार वो इवनिंग वाली वीडियो जाके ज़रूर देखना।